हेलो दोस्तों, Facebook ads course के आज के इस पार्टिकुलर वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप फेसबुक इवेंट मैनेजर में कस्टम कन्वर्जन क्रिएट कर सकते हैं। जब भी आप कोई सेल्स कैंपेन या फिर आप कन्वर्जन कैंपेन रन करने जाते हैं तो फेसबुक आपसे पूछता है कि आपका जो कैंपेन का कन्वर्जन क्या है, आप किसे कन्वर्जन मानेंगे, किसे आप अपना ऐड दिखाना चाहते हैं। इसलिए आपको पहले अपना कस्टम कन्वर्जन क्रिएट करना होता है और आपको फेसबुक को बताना होता है कि जो भी मेरे ऑडियंस है जिसे ही आप ऐड दिखा रहे हो, अगर वो इस टाइप का एक स्पेसिफिक टास्क करता है तो मेरे लिए ये एक कन्वर्जन माना जाएगा। लेकिन फेसबुक ये तभी समझेगा कि आपके लिए ये कन्वर्जन है जब आप उसे बताएंगे, जब आप उसे क्लेरिफाई करेंगे कि मेरे लिए ये एक कन्वर्जन हो सकता है। कन्वर्जन चाहे कुछ भी हो, अगर आपका कोई ई कॉमर्स वेबसाइट है तो आप चाहते हैं कि मेरे वेबसाइट से पांच हजार से ज्यादा के कोई प्रोडक्ट की सेल हो तो उसे मैं परचेज मानूंगा, या फिर आप चाहते हैं कि मेरा कोई प्रोडक्ट है उसका ऐड टू कार्ट हो जाए तो मेरे लिए ये कन्वर्जन होगा, या फिर आप चाहते हैं कि कोई मेरा अपॉइंटमेंट फिक्स कर ले, कोई लीड फॉर्म सबमिट कर दे, कोई मेरा ई बुक या ब्रोशर्स डाउनलोड कर ले, ये मेरे लिए कन्वर्जन है। तो आपको सबसे पहले कस्टम कन्वर्जन क्रिएट करना होता है अपने इवेंट मैनेजर में, और फिर जाके जब आप कैंपेन, सेल्स कैंपेन आप डिजाइन करते हैं तो वहां पर आपको चूज करना पड़ता है कि ये मेरा कन्वर्जन है। आप ऐसे ही लोगों को ऐड दिखाइए जिसका मैक्सिमम चांस है कि वो इस टाइप का कन्वर्जन कर सके। तो इसलिए आपको फेसबुक को पहले ये बताना होता है और इसीलिए हम यहाँ पे कस्टम कन्वर्जन क्रिएट करते हैं। अब आपके माइंड में ये भी आ रहा होगा कि ये इवेंट क्या होते हैं और कस्टम कन्वर्जन क्या होते हैं। जनरली हम इवेंट में क्या करते हैं, हम वहां पर इवेंट में जो वेबसाइट पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बटन्स होते हैं उसे हम ट्रैक करते हैं। हम वहां पे ये ट्रैक करते हैं कि जो यूजर है हमारे वेबसाइट पे वो आ रहे हैं तो वो क्या एक्टिविटी कर रहे हैं, वो किस पेज को लोड, लोड कर रहे हैं, वो किस किस बटन को वहां पे क्लिक कर रहे हैं, क्या वो ऐड टू कार्ट कर रहे हैं, क्या वो वहां से परचेज कर रहे हैं, अबाउट अस पेज को, प्राइवेसी पॉलिसी पेज को, यानी वो क्या एक्टिविटी कर रहे हैं वो हम वहां पे जो स्टैंडर्ड इवेंट होते हैं जो आपको इवेंट मैनेजर में ही मिलता है वहां से हम ट्रैक करते हैं। और कन्वर्जन भी हम इसीलिए क्रिएट करते हैं, जो कस्टम कन्वर्जन होता है इसे भी हम इसीलिए कर, ये क्रिएट करते हैं ताकि हम यूजर के जो ट्रैक कर सकें, हम फेसबुक को ये बता सके कि हमारा ये कन्वर्जन है। जब भी आप कोई भी कैंपेन वहां पे डिजाइन करने जाते हैं फेसबुक के अंदर तो आप सबसे पहले उसको क्या करते हैं, आप वहां पे कुछ फंड लगाते हैं, आप उसको ऑडियंस बताते हैं कि ये मेरा ऑडियंस है, उसका एज ये है, उसकी लोकेशन ये है, जेंडर ये है, ये सब है। अब आप क्या करिए, मैक्सिमम आप ऐसे लोगों को ऐड दिखाइए जो मुझे इस टाइप का रिजल्ट दे सके। आपका रिजल्ट कुछ भी हो, आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं वहां से, चाहे आपको वेबसाइट ट्रैफिक इंक्रीज करना हो, आप चाहते हैं कि परचेज करें लोग आपकी वेबसाइट पर आकर, आप चाहते हैं कि जो लीड फॉर्म है आपकी वेबसाइट पे लगा हुआ वो लीड फॉर्म सबमिट करे ज्यादा से ज्यादा। तो जितना ज्यादा आप कन्वर्जन स्पेसिफाई करेंगे, फेसबुक को बताएंगे, ये इतना ज्यादा चांसेस है कि वो इसी तरह के लोगों को दिखाए जो इस टाइप का एक्शन ले सके। इसीलिए कस्टम कन्वर्जन क्रिएट करना होता है जब भी आप सेल्स कैंपेन डिजाइन करने जाते हैं। तो चलिए मैं आपको एक केस स्टडी से समझाता हूं। आप देख सकते हैं ये मेरे क्लाइंट है जिनकी एक वेबसाइट है जो होलसेल मोबाइल एसेसरीज वगैरह सेल करते हैं। तो इनके लिए मैंने सेल्स कैंपेन डिजाइन करा था और सेल्स कैंपेन में मैंने कन्वर्जन, एड टू कार्ट और परचेज रखा था। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीपल यहाँ पे कैंपेन है, कुछ कैंपेन है जो सेल्स है, कुछ कैंपेन है जो कुछ कैंपेन है जिसका कन्वर्जन मैंने परचेज रखा और कुछ का यहाँ पर एड टू कार्ट रखा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग यहाँ पे आपको रिजल्ट शो होंगे। यहाँ पे जो वेबसाइट परचेज है आप देख सकते हैं जो वेबसाइट परचेज है वो 37 है आज के डेट में, उसके बाद 6 है यहाँ पे website purchase, add to cart 89 है, 72 है, 15 है, 124 है। यानी ये मेरे लिए जब भी कोई यूजर मेरे इस वेबसाइट पर आता है, मैंने पिक्सल लगा रखा है, यहाँ से डाटा की जो ट्रांसफर है वो स्मूथली हो रहा है। जब भी कोई यूजर मेरे वेबसाइट पर आता है, यहाँ पर वो एड टू कार्ट करता है और यहाँ से वो परचेज करता है, तो वो मेरे लिए कन्वर्जन माना जाएगा, ये मेरे लिए एक इवेंट होगा। ठीक है, इसलिए आपकी जो वेबसाइट है, आपकी जो बिजनेस है, उसके लिए अलग-अलग आप कन्वर्जन क्रिएट कर सकते हैं, चाहे आपका कोई भी हो। आप अपना लीड फॉर्म सबमिट कराना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जो आपका ई बुक है लीड मैग्नेट के तौर पर आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसे डाउनलोड कराना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आप अलग से कस्टम कन्वर्जन क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसी तरीके से यहाँ पर कस्टम कन्वर्जन क्रिएट करके ये कैंपेन डिजाइन करा था। चलिए अब मैं आपको दिखा देता हूं। जैसे मैं यहाँ पे लेके चलता हूं आपको कैंपेन में, मैं जाऊंगा एड मैनेजर में, फिर आपको समझ में आएगा कि कस्टम कन्वर्जन क्रिएट करना कितना जरूरी है। यहां पर आ जाएंगे एड मैनेजर में, मैं यहाँ पे एक कैंपेन ले लेता हूं, सेल्स कैंपेन, जहां पर आपको यह बताना होता है कि कन्वर्जन क्या है आपके लिए। ये क्रिएट करूंगा यहां से, और ये स्पेसिफिकली आपको जो सेल्स कैंपेन है, जहां पर इस कैंपेन के थ्रू आप डायरेक्टली सेल्स जनरेट करना चाहते हैं, आप अपने कैटलॉग यहां पे दिखाना चाहते हैं, यानी अलग-अलग टाइप की आप एक्टिविटी करना चाहते हैं और आपका अल्टीमेट गोल ये होता है कि आपका यहां से सेल्स जनरेट हो। इसीलिए आपको ये जो कैंपेन है इसके लिए आपको बताना पड़ता है फेसबुक को कि कन्वर्जन क्या है आपके लिए। सेल्स कैंपेन है, मैं यहाँ पे कंटिन्यू करूंगा, यहाँ पे मैनुअल, आगे आप यहाँ पे देखेंगे आप कैंपेन लेवल से डायरेक्ट एडसेट लेवल पर आ रहे, आ जाएंगे। यहाँ देखिए कैंपेन लेवल पर कुछ भी ज्यादा नहीं होता, जैसे डिफरेंट टाइप के कैंपेन में होते हैं सेम उसी तरीके से, लेकिन एडसेट लेवल पर आएंगे तो कुछ चीजें आपको यहाँ पे न्यू देखने को मिलेंगी। यहाँ पर आप आएंगे, देखो कन्वर्जन लोकेशन है, वेबसाइट है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो परफॉर्मेंस गोल है इसके अंदर आपको दिखेंगे, ये जो परफॉर्मेंस गोल है यहाँ पर आपको देखिए लिखा हुआ मैक्सिमाइज नंबर ऑफ कन्वर्जन, और दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे मैक्सिमाइज वैल्यू ऑफ कन्वर्जन। तो यहाँ पर मैं मैक्सिमाइज नंबर ऑफ कन्वर्जन रखूंगा। जो पिक्सल है यहाँ पे कनेक्टेड वो ये वाला पिक्सल है जो मेरी वेबसाइट से कनेक्टेड है। ठीक है, मैं इसी पिक्सल यानी ये डाटा सोर्स है हमारा। आगे यहां पर आएंगे कन्वर्जन इवेंट, अब आपको बताना पड़ेगा क्या आपके लिए कन्वर्जन है इस कैंपेन के थ्रू, आपकी ऑब्जेक्टिव क्या है, क्या आप चाहते हैं, जो इंस्ट्रक्शंस आप देंगे फेसबुक उसी को फॉलो करेगा। तो यहाँ पे ड्रॉप डाउन करेंगे तो मल्टीपल आपको यहाँ पे कन्वर्जन इवेंट सेटअप आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके लिए है। आप क्या चाहते हैं यहाँ पे सब्सक्राइब कराना, कोई आपके जो मेंबरशिप है वो लेना चाहते हैं, add to cart, add to wish list, यहाँ पे कंप्लीट रजिस्ट्रेशन है, डोनेट है, परचेज है, सर्च है, यहाँ पे आपको अलग अलग इवेंट दिख जाएंगे। अगर नहीं है तो आप फिर आप यहां से क्रिएट भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहां से ऐड टू कार्ट है, मैं यहाँ से परचेज का कोई एक यहाँ पे है इवेंट, मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे परचेज सेलेक्ट करा क्योंकि अभी इस पे कस्टम कन्वर्जन क्रिएट नहीं है, इसलिए यहाँ पे ये कह रहा है कि आप इसे क्रिएट, और ये क्रिएट कहाँ करेंगे, आप इवेंट मैनेजर में जाके क्रिएट करेंगे। सिर्फ आपको इतना ही करना होता है सेल्स कैंपेन में, आगे जितने भी ऑप्शन है वो सब सेम होते हैं। तो चलिए पहले हम ये सीख लेते हैं कि किस तरह से कस्टम कन्वर्जन क्रिएट करेंगे। जो भी इवेंट मैनेजर में आप क्रिएट करेंगे वो आपको यहाँ पर ये सारे कन्वर्जन जो है यहाँ पे शो हो जाएंगे। यहाँ देखिए लिखा हुआ है क्रिएट कन्वर्जन कस्टम कन्वर्जन, ठीक है। अगर आपको इस ये डिफॉल्ट है, अगर आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा आपका, आपने जो भी वहां पे डाटा सेट, जो भी आपने वहां पे रूल्स क्रिएट करेंगे कि ये रूल्स अगर कोई फॉलो करेगा तो वो मेरे लिए कन्वर्जन माना जाएगा, तो यहाँ पे आप क्रिएट कस्टम कन्वर्जन क्रिएट करेंगे, यहाँ पर आपके सामने एक टैब ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हैं। सेम इसी टैब का टैब अगर आप ओपन करना चाहते हैं तो मैं एक यहाँ पे आप आएंगे ऑल टूल्स में, आपको जाना है इवेंट मैनेजर में, और इवेंट मैनेजर में आपको यहाँ पे कस्टम जो कन्वर्जन है उसे क्रिएट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे दो ऑप्शन होते हैं, वो सब मैं आपको एक एक करके बता रहा हूं। यहाँ ओवरव्यू में आएंगे और यहाँ ये मेरा पिक्सल है। अगर यहाँ पे क्रिएट पे आप जाएंगे, यहाँ पे देखेंगे, अगर क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है क्रिएट कस्टम कन्वर्जन, या फिर आप नीचे आएंगे इधर की तरफ आएंगे तो कस्टम कन्वर्जन का ऑप्शन आपको यहाँ भी मिलेगा। यहाँ देखिए कस्टम कन्वर्जन के क्या क्या बेनिफिट है आपको मिलता है, आप यहाँ पे मेजर कर सकते हैं, अगली बार रीटारगेटिंग में उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, अपने कैंपेन को शेयर कर सकते हैं यहाँ से क्रिएट कस्टम कन्वर्जन। अब मैं आपको सिचुएशन समझाता हूँ कि यहाँ पे सिचुएशन क्या है। सिचुएशन ये है कि जैसे ये कोई वेबसाइट है मेरे क्लाइंट का जो ट्रेवल इंडस्ट्री से रिलेटेड है, मैं चाहता हूं कि जब किसी को एड दिखे, मेरा ट्रैफिक एड है, और वो इस लैंडिंग पेज पे विजिट करे, यहाँ पे अलग-अलग वो पेज को एक्सप्लोर करे, अलग-अलग यहाँ पे वो पैकेज को देखे और फाइनली वो मुझे लीड दे। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, जैसे यहाँ पे मैं कोई अपना एक लीड फॉर्म सबमिट कर देता हूं यहाँ से, ठीक है, और मैं इसे टेस्ट के लिए यहाँ से इंक्वायरी कर, सेंड इंक्वायरी करूंगा, ठीक है। और मैं चाहता हूं जैसे ही कोई यूजर इसको यहाँ पे लीड फॉर्म सबमिट करा, उसके सामने एक थैंक यू पेज लोड हो जाएगा और मैं उस थैंक यू पेज को ही ट्रैक करूंगा और मेरे लिए वो एक कन्वर्जन माना जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पे थैंक यू पेज लोड हुआ, मैं इसका यहाँ पे यूआरएल ले लूंगा, ठीक है। मैंने यूआरएल लिया। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, इसका नेम देना है कि ये जो कस्टम कन्वर्जन आपने क्रिएट करा ये क्या है। तो मैं यहाँ पे इसका नाम दे दूंगा एक लीड फॉर्म सबमिट, ठीक है। मैं आपको अलग-अलग टाइप के कस्टम कन्वर्जन क्रिएट करूंगा, करना सिखाऊंगा हर एक सिचुएशन में, ठीक है। तो लीड फॉर्म सबमिट मैंने यहाँ पे नाम दे दिया। डाटा सोर्स मेरा पिक्सल ही हो, यहाँ पे अफसर मार्केटिंग डूड का पिक्सल होगा, इवेंट ये रहा। आगे आपको यहाँ पे बताना है सेलेक्ट योर ओन कैटेगरी, आपको बताना है कि ये जो कन्वर्जन है वो क्या है। तो यहाँ पे आप ड्रॉप डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको सबमिट लीड का मिल जाएगा, आपको यहाँ पे लीड है यहाँ पे, ठीक है। अब यूआरएल है, मैं यहाँ पे इसको इक्वल करूंगा और जो यूआरएल मैंने यहाँ पे कॉपी करा था मैं यहाँ पे डाल दूंगा।
ठीक है, यानी कि जब किसी यूजर को मेरा एड शो हुआ, वो मेरे लैंडिंग पेज पर आया और यहाँ पे वो अपना जो डिटेल है वो शेयर कर दिया आपने और वहां पे उनके सामने thank you page load हो गया, तो वो मेरे लिए एक कन्वर्जन माना जाएगा। मैंने यहाँ पे क्रिएट कर दिया, तो अभी आप देखेंगे कि मेरे लिए एक कस्टम कन्वर्जन यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ देख सकते हैं लीड फॉर्म सबमिट एक कस्टम कन्वर्जन है। अभी ये इनएक्टिव है क्योंकि ये जब इसमें दो चार डाटा आ जाते हैं, दो चार लोग आएंगे यहाँ पे और यहाँ पे वो अपना लीड फॉर्म सबमिट करेंगे तो ये आपको एक्टिव शो होने लगेगा। अभी इनएक्टिव है, ठीक है। अब चलिए मैं दूसरा आपको कस्टम कन्वर्जन क्रिएट करना सिखाता हूं दूसरे सिचुएशन में। अलग अलग सिचुएशन से आपको जरूर सीखना चाहिए, पता नहीं आपके सामने किस टाइप की क्लाइंट आ जाए और आपको क्या वहां पर क्रिएट करना पड़ जाए, तो मैं आपको हर एक तरीके से कस्टम कन्वर्जन क्रिएट करना सिखा रहा हूं। यहाँ पे फिर से आप क्लिक करेंगे, ठीक है, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं। अब इस टाइम मैं आपको बता रहा हूं कि ये मेरा कोई वेबसाइट है और मैं चाहता हूं कि यहां पर से जो कोई भी परचेज करे और उस परचेज की वैल्यू 5000 से ज्यादा है। अब यहां पर ऐसे भी प्रोडक्ट है जो सत्ताईस रुपए, बीस रुपए, दस रुपए की है, तो क्या ये मेरे लिए मैटर करता? नहीं, मैं इतने छोटे अमाउंट को ट्रैक नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूं कि जो भी कोई भी यूजर आए मेरे इस वेबसाइट पर, ई कॉमर्स वेबसाइट है, और यहां से पांच हजार के ज्यादा जब ऑर्डर करेगा तो वो मेरे लिए एक कन्वर्जन माना जाएगा, एक परचेज मेरे लिए माना जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, यहां से आऊंगा और यहां पे मैं परचेज ही करूंगा। मैं यहां पे फाइव थाउजेंड मैं वैल्यू परचेज एक नाम दे दूंगा ताकि मुझे याद रहे, ठीक है। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी डाल सकते हैं, डाटा सोर्स सेम होगा। फिर से यहाँ पर आप आएंगे, अब यहाँ पर मैं परचेज को सेलेक्ट करूंगा क्योंकि ये एक परचेज है, परचेज को सेलेक्ट करूंगा। अब आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलते हैं, एक तो डायरेक्ट यूआरएल के थ्रू आप यहाँ पे अपना कस्टम कन्वर्जन क्रिएट कर सकते हैं, एक यहाँ पर रेफरेंस डोमेन है, और तीसरा होता है इवेंट पैरामीटर। एक पैरामीटर के आधार पर भी आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं कस्टम कन्वर्जन। तो मैं पैरामीटर के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे मैं क्रिएट करूंगा, तो मैं यहाँ पे वैल्यू डालूंगा, ठीक है, और वैल्यू का कंटेंट जो होगा is greater than और इक्वल टू, यानी 5000 या इससे ज्यादा के जब भी कोई ऑर्डर्स आए, जो भी परचेज आए, तो मैं उसे कस्टम कन्वर्जन मानूंगा, ठीक है। यहां पर आपको इंटर एक कन्वर्जन वैल्यू भी दे देना है, ठीक है, अगर आप दे सकते हैं तो, ठीक है, जिससे पता आपको पता चले कि ये 5000 के यहाँ पे जब भी कोई परचेज होगा तो उससे मुझे क्या बेनिफिट मिलेगा। तो यहाँ पर आप अगर आप चाहते हैं तो कन्वर्जन वैल्यू भी दे दीजिए। मैं यहाँ से क्रिएट करूंगा। अब आप देखेंगे कि मेरे लिए ये जो 5000 वैल्यू वाली है वो भी यहाँ से क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पे देख सकते हैं ये भी कस्टम कन्वर्जन मैंने यहाँ से क्रिएट कर लिया। ठीक इसी तरह अगर आप चाहते हैं कि ये जो मेरा वेबसाइट है, अब यहाँ पे वैल्यू नहीं, मैं चाहता हूं इसका जो बास्केट है, नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स, यानी कम से कम 5 प्रोडक्ट होने चाहिए एक बार में, तभी हम यहाँ से परचेज ले सकते हैं। यानी ऐसा कोई यूजर जो 5 प्रोडक्ट को परचेज करे तब हम इसे मानेंगे कि मेरे लिए एक कन्वर्जन है। तो इसके लिए आप यहाँ पे आना है, ठीक है, फिर से पैरामीटर है, मैं यहाँ पे आइटम नंबर डाल दूंगा, ठीक है।
कंटेन ही रखूंगा और यहाँ से मैं 5 डाल दूंगा। आप यहाँ पे कुछ चाहते हैं कन्वर्जन वैल्यू देना तो दे सकते हैं, और मैं यहाँ से फिर से यहाँ से परचेज ही सेलेक्ट करूंगा, परचेज, और मैं यहाँ पे अब डाल देता हूँ 5 बास्केट आइटम, ठीक है। अब मैंने यहाँ से क्रिएट कर लिया। अब आप सीख चुके होंगे कि मैंने हर एक सिचुएशन में आपको समझा दिया कि किस तरीके से आपको यहाँ पर कन्वर्जन क्रिएट करना। अब सेम कन्वर्जन आप अगर आएंगे मेरे एड मैनेजर में, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूं। अब मैं कैंपेन बनाना चाहता हूं और मैं चाहता हूं कि ऐसे लोगों को टारगेट करना जो पांच हजार रुपए मिनिमम स्पेंड कर सकता है, जैसे मोबाइल एसेसरीज में इंटरेस्टेड है, वो शॉपकीपर है, वो बिजनेसेस है, आगे वो रिटेल में सेल करेंगे, तो मैं उसे ही आप मेरा एड दिखाइए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसे एडिट कर लेता हूँ, ये सेल्स कैंपेन है, ठीक है। और मैं डायरेक्ट आ जाऊंगा एड सेट के ऊपर, और मैं वहां पर अब जो अभी जो मैंने कन्वर्जन क्रिएट करा था कस्टम, इसी को मैं वहां पे सेलेक्ट करूंगा। एड सेट पे आना है आपको, और जैसे ही आप एड सेट में आएंगे फिर से आपको यहाँ पे आना है, मैक्सिमाइज नंबर ऑफ कन्वर्जन ही मुझे रखना है। यहाँ पर अफसर मार्केटिंग ड्यूट पिक्सल सेम रहेगा, और यहाँ से परचेज की जगह मैंने जो क्रिएट करा है वो मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं 5 आइटम बास्केट है, 5000 वैल्यू परचेज है, यानी जिस किसी यूजर ने 5000 से ज्यादा स्पेंड करने के लिए एबल है वो मोबाइल एसेसरीज में, तो उसे आप मेरा ऐड दिखाइए। मैंने ये कहा फेसबुक को, जब कोई भी 5000 के यहाँ से मेरे क्लाइंट की वेबसाइट से परचेज करेगा तो वो मेरे लिए एक कन्वर्जन माना जाएगा। तो अब क्या करेगा फेसबुक, इसी तरीके से इस कैंपेन को ऑप्टिमाइज करेगा और ऐसे ही लोगों को वो ऐड दिखाने की कोशिश करेगा जो इस क्राइटेरिया को फुलफिल करता है। तो I hope कि अब आपको समझ में आ रहा होगा कि कितना इंपॉर्टेंट है कस्टम कन्वर्जन को क्रिएट करना। आप यहां अपने अकॉर्डिंग फेसबुक को बताते हैं कि मुझे इस टाइप का टास्क चाहिए मेरे ऑडियंस से, मेरे यूजर से, तभी मैं आपको, आपको पे करूंगा और मुझे ये कन्वर्जन चाहिए इस कैंपेन के थ्रू। तो इस तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं कस्टम कन्वर्जन को। आपके सामने जो भी सिचुएशन हो, किसी भी टाइप का आपके पास बिजनेस हो, आप कस्टम कन्वर्जन जरूर क्रिएट कीजिए और यहां से आप अच्छा खासा सेल्स जनरेट कर सकते हैं अपनी वेबसाइट से। I hope कि अब आपको समझ में आ चुका होगा कि कस्टम कन्वर्जन हम क्यों क्रिएट करते हैं, किस तरीके से आप क्रिएट करेंगे हर एक सिचुएशन में और इसे क्रिएट करने से क्या-क्या आपको बेनिफिट्स मिल सकता है। ठीक इसी तरह अगर आप अलग-अलग कोर्सेज सीखना चाहते हैं डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, तो आप विजिट कर सकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर, जहां पर मैंने आप लोगों के लिए 600 प्लस वीडियोस क्रिएट करा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग के हर एक सेगमेंट के ऊपर आपको यहाँ पे वीडियोज और कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको डिटेल कोर्स सीखना है तो प्लेलिस्ट सेक्शन में आएंगे, आपको यहाँ पर हर एक टाइप के कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड। चाहे आपको Facebook Ads एक्सपर्ट बनना हो या फिर आप गूगल एड्स एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, आपको लिंक्डइन मार्केटिंग सीखना है या व्हाट्सएप बिजनेस आपको सीखना है, गूगल बिजनेस प्रोफाइल सीखना चाहते हैं, चैट जीपीटी सीखना चाहते हैं, यानी डिजिटल मार्केटिंग के हर एक सेगमेंट से रिलेटेड आपको कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे। बिना किसी इन्वेस्टमेंट के आप यहां से डिजिटल मार्केटिंग सीखकर अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं, ऑनलाइन ले जा सकते हैं, अपने लिए लीड जनरेट कर सकते हैं, या फिर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप यहां से करियर भी स्टार्ट कर सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग सीखकर।
आज की इस वीडियो में इतना ही है, जल्दी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.